Hello friends, welcome back to Pragati Mantra classes. My name is Shivangi Aggarwal. तो चलिए चलते हैं आज एक और नए चैप्टर की तरफ, और जिसका नाम है अवर्गीकृत आंकड़ों का माध्य, यानी कि MEAN of ugrouped data. अवर्गीकृत आंकड़ों का माध्य। देखो तो पहले ये समझते हैं कि ये जो हमें चैप्टर का नाम दिया हुआ है, आखिर इस चैप्टर के नाम से हमारा क्या मतलब है, आंकड़े किसे बोलते हैं, अवर्गीकृत किसे बोलते हैं, माध्य किसे बोलते हैं, पहले हम लोग ये समझते हैं। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं जो इसका मेन टॉपिक है हमारे चैप्टर का, वो है माध्य, यानी कि जिसे हम इंग्लिश में क्या बोलते हैं और जिसे हम बोलते हैं एवरेज या फिर मीन भी इसको बोला जाता है। इन दो नामों से और हम इनको जानते हैं। एवरेज को हम एक नाम से और जानते हैं औसत। तो अब इन सब बातों का क्या मतलब है, जैसे कि आप लोगों ने न्यूज़ भी सुनते हैं, हम लोग मैच भी देखते हैं, तो हम देखते हैं ना कि प्रति ओवर औसत इतना रहा, एक खिलाड़ी ने औसत इतने रन बनाए, ठीक है। अभी जैसे कि हम लोग कोरोना के अगर केसेस की बात करें कि भाई औसत ऑन एन एवरेज हमारे इंडिया का जो रिकवरी रेट है वो भी 90% चल रहा है, या फिर हम बात करें कि ऑन एन एवरेज आज कोरोना के इतने मरीज़ हमारे यहाँ ठीक हुए या कोरोना के इतने केसेस आए, तो ये जो आंकड़े हम सुनते हैं डेली डेली बेसिस पे, न्यूज़ में सुनते हैं, वेदर के लिए सुनते हैं, मौसम से संबंधित जानकारी के लिए सुनते हैं, बहुत सारी चीज़ों के लिए सुनते हैं, ये क्या होते हैं हमारे सारे के सारे होते हैं आंकड़े। तो आंकड़ों में हम क्या करते हैं स्टूडेंट्स, आंकड़ों के लिए हम यूज़ करते हैं किसी ना किसी नंबर्स का, और ये नंबर्स कहाँ से लेते हैं, मैथ से लेते हैं, यानी कि अपने गणित की हेल्प से हम क्या करते हैं, ये जो अपना टॉपिक है एवरेज या फिर मीन है, इसको शुरू करते हैं, ठीक है। तो ये जो हमारा एवरेज मीन है ये कौन सी ब्रांच में आता है, ये हमारा आता है मैथ्स की एक ब्रांच है STATICS. तो ये जो हमारी STATICS ब्रांच है ये किसके लिए डील करती है, ये डील करती है हमारे डेटा के साथ, यानी कि आंकड़ों के साथ, ठीक है, जिसको हम किसी ना किसी एक सेम फॉर्म में अरेंज करते हैं, ग्रुप में रखते हैं, और जिससे हम फिर बहुत सारी चीज़ों के हम इंटरप्रिटेशन कर सकते हैं, ठीक है। जनरली हमारे लिए माध्य जो होता है हमारा हेल्पफुल होता है जब हमें किसी दो चीज़ों का कंपैरिजन करना हो। मान लो कि अगर हम जैसे हमारी कोरोना की फर्स्ट वेव आई थी और सेकेंड वेव आई, ठीक है, अब हमने क्या करा, उसका कंपैरिजन करना शुरू करा कहीं भाई पहले जो फर्स्ट वेव थी उसमें जो हमारी मृत्यु दर थी, रिकवरी रेट था वो कितना था और अभी कितना है, तो उन सब चीज़ों के लिए हम क्या यूज़ करते हैं, ये माध्य को यूज़ करते हैं। जैसे कि आप लोगों ने मैचेस के बाद भी देखा होगा, बीच बीच में आपको वो इस तरीके से ग्राफ शो करते रहते हैं। ये सब हमारे किसके काम आते हैं, ये सब हमारे आते हैं STATICS के अंदर। और ये सब हमारे किस पे बेस्ड होते हैं, ध्यान रखिएगा, ये बेस्ड होते हैं CENTRAL TENDENCY पर। CENTRAL TENDENCY यानी कि केंद्रीय प्रवृत्ति, प्रवृत्ति के मापक, मापक होते हैं ये।
अब क्वेश्चन ये राइज होता है क्या केवल जो हमारी CENTRAL TENDENCY का मापक है क्या वो केवल MEAN ही है? नहीं स्टूडेंट्स, और भी दो ऐसी चीज़ें हैं जो हम CENTRAL TENDENCY के अंदर पढ़ते हैं, यानी कि केंद्रीय प्रवृत्ति की तरफ देखते हैं। तो पहला तो उसमें था हमारा MEAN यानी कि माध्य। नेक्स्ट हम याद रखेंगे एक होता है MEDIAN और इसको हम बोलते हैं माध्यिका। अभी हम देखेंगे तीनों को भी क्या मतलब है इनका। और एक होता है हमारे पास MODE यानी कि बहुलक। ये तीन चीज़ें आपको याद रखनी है, किससे रिलेटेड होती है हमारी CENTRAL TENDENCY से यानी कि केंद्रीय प्रवृत्ति से। ठीक है, अब हम समझते हैं कि आखिर ये MEAN MODE MEDIAN होते क्या हैं। एक बात और याद रखेंगे कि इस माध्य को हम समांतर माध्य के नाम से भी जानते हैं। तो अगर क्वेश्चन में आपसे पूछ लिया जाए माध्य या फिर समांतर माध्य, दोनों का मतलब एक ही होता है। ठीक है जी। अब मान लो कि आपको ना कोई डेटा दिया हुआ है, डेटा से मत, मेरा मतलब है कि आपको इस तरीके से कुछ नंबर्स दे दिए गए हैं, इस तरीके से मान लीजिए कुछ नंबर्स दे दिए गए और आपसे ये पूछा जाए कि भाई इनका MEAN, MODE और MEDIAN फाइंड करके दिखा दो। तो पहले ही समझते हैं कि MEAN, MODE, MEDIAN होता क्या है। देखो मुझे एक तरीके का डेटा दे दिया, अगर मुझे सबसे पहले बात आती है MEAN की यानी कि माध्य निकालने की बात आती है, तो उसको हम कैसे निकालते हैं, जितनी भी चीज़ें हमें दी हुई हैं, ठीक है, मैंने क्या बोला ध्यान से सुनिए, जितनी भी चीज़ें हमारे पास हैं मैं उन सबको ऐड करूंगी। ठीक है, ऐड करने के बाद जितने ये नंबर्स हैं मेरे पास उससे उसको डिवाइड कर दूंगी। जैसे कि मेरे पास यहाँ पे कितने नंबर्स हैं, एक दो तीन चार पाँच छः आठ नंबर है, तो जो भी मेरा इन नंबर का योग आएगा, सम होके आएगा, उसको मैं एट से डिवाइड कर दूंगी। ठीक है, वो आ जाएगा मेरा माध्य। अब इसके बारे में एक बहुत इंटरेस्टिंग बात है, वो क्या, जब भी हम किसी भी डेटा का माध्य निकालते हैं स्टूडेंट्स, तो वो हमेशा उसकी सबसे छोटी और सबसे बड़ी वैल्यू के बीच में ही लाई करेगा। मेरा कभी भी जो आंसर आएगा ना स्टूडेंट्स, वो कभी भी ऐसा नहीं होगा कि वन से छोटा हो जाए या फिर एट से बड़ा हो जाए, क्योंकि हम इन्हीं डेटा का तो, अ, औसत निकाल रहे हैं। जब हम इसी डेटा का औसत निकाल रहे हैं तो वो जो औसत होगा ना हमारा, वो इन्हीं नंबर्स में से कुछ होगा, इन्हीं नंबर्स के अंदर लाई करेगा, इसीलिए वो हमेशा वन से बड़ा और एट से छोटा रहेगा। नेक्स्ट बात आती है MEDIAN की। देखो MEDIAN के नाम से ही समझ में आ रहा होगा, मिड, मिड का मतलब क्या होता है, बीच में। तो हमें अब एक ऐसी वैल्यू फाइंड करनी होती है जो इन सब नंबर्स में, ठीक है, बिल्कुल बीच में लाई करेगी, बिल्कुल सेंटर में लाई करेगी। उसके मेथड्स हम अभी हम देखेंगे कि किस तरीके से। जैसे कि अगर मैं आपसे कहूँ कि यहाँ पे पांच बच्चे बैठे हुए हैं, वन टू थ्री फोर फाइव, ठीक है, अब मैं आपसे कहूँ कि आप मुझे बीच वाला बच्चा बता दो कौन सा स्टूडेंट है, तो आप कह दो कि मैडम ये जो तीन नंबर वाला है ना, ये बीच में बैठा हुआ है, है ना। लेकिन अगर यहीं मेरे पास एक और बच्चा होता तो मैं कैसे निकालती। तो उसके भी हम तरीके देखेंगे कि किस तरीके से हम इवन नंबर्स का भी MEDIAN निकाल सकते हैं। नेक्स्ट आता है हमारे पास MODE की बात। MODE का मतलब होता है कि कोई चीज़ कितनी ज़्यादा बार रिपीट हो रही है।
बहुलक, है ना, नाम से ही समझ में आ रहा है बहुलक, यानी कि जिसकी बहुलता ज़्यादा है, जिसकी फ्रीक्वेंसी ज़्यादा है, उसी को हम बोलते हैं MODE. यानी कि अगर कोई भी ऐसी चीज़ है जो सबसे ज़्यादा बार रिपीट हो रही है हमारे पास, तो वो सिंपली बन जाती है हमारी MODE. जैसे कि अगर मैं इस डेटा में बात करूं तो केवल थ्री मुझे एक ऐसा नंबर दिखाई दे रहा है जो दो बार रिपीट हो रहा है, मतलब इसकी जो बारंबारता है, इसकी जो फ्रीक्वेंसी है वो दो है, सबसे ज़्यादा है, तो यही मेरा क्या बन जाता है, यही बन जाता है MODE. तो I hope आपको ये तीन कॉन्सेप्ट समझ में आए होंगे, MEAN का, MEDIAN का और MODE का। MEAN को याद रखेंगे माध्य बोलेंगे, MEDIAN को याद रखेंगे माध्यिका बोलते हैं, और MODE को याद रखेंगे बहुलक बोलते हैं। अभी लास्ट में हम लोग एक फॉर्मूला भी देखेंगे जो कई बार आपसे क्वेश्चंस में पूछा जाता है कि MEAN, MEDIAN और MODE का, ठीक है, MEAN, MEDIAN और MODE का रिलेशन क्या होता है आपस में, उसका फॉर्मूला आपसे ना केवल BTC में बल्कि बहुत सारे यूपी टेट में, फर्स्ट पेपर में, सेकंड पेपर में कई बार आप लोगों से पूछा गया है, तो उसके बारे में भी हम देखेंगे। तो अब हम देखते हैं माध्य को, यानी कि MEAN की बात बारे में बात कर लेते हैं कुछ एग्जाम्पल्स की हेल्प से कि आखिर इसको हमने समझ तो लिया कि माध्य होता क्या है, लेकिन अगर इस पे बेस्ड हमसे क्वेश्चन पूछे जाएंगे तो किस तरीके के क्वेश्चन होंगे और किस तरीके से हमें उसको सॉल्व करना है। तो फॉर एग्जाम्पल पहले एक एग्जाम्पल लेके चलते हैं और उसे समझते हैं। मान लीजिए मेरे पास कोई एक क्लास है, ठीक है, उसमें स्टूडेंट्स का वेट है, एक बच्चे का वेट है फोर्टी टू के जी, एक का है फिफ्टी, एक का है फोर्टी एट, ठीक है जी, एक का है फोर्टी सेवन और किसी और एक बच्चे का है फोर्टी थ्री के जी, ठीक है जी। अब हमें ये दिया हुआ है किसी क्लास के बच्चों का वेट। अब हमसे पूछा गया है कि भाई इस क्लास के ना आप एवरेज वेट बता दो, MEAN बता दो कि लगभग जो बच्चों का वेट है वो आ, किसके आसपास है, ठीक है। तो जब आपसे कभी भी लगभग की बात पूछ करी जाए, एवरेज की बात करी जाए, यानी कि औसत की बात करी जाए या माध्य की बात करी जाए, तो हम क्या करते हैं, जो भी नंबर्स हमें दिए हुए हैं स्टूडेंट्स, जो भी नंबर्स हमें दिए हुए हैं उनको हम क्या करेंगे, सबसे पहले ऐड करेंगे इस तरीके से। और अब मैंने यहाँ पे फाइव क्यों लिखा है ये समझने वाली बात है, जितने मेरे पास नंबर्स होंगे उसी को मैं काउंट करके यहाँ पे लिखूंगी। जैसे कि मेरे पास यहाँ पे है वन टू थ्री फोर फाइव, इसीलिए मैंने यहाँ पे फाइव लिखा है। अब देखो हमें क्या करना है, सिंपली सिंपली हम इनको ऐड करेंगे और ऐड करने के बाद हम क्या करेंगे, इसको कर देंगे हम फाइव से डिवाइड, और जो हमारा आंसर आएगा डिवाइड करने के बाद वही बन जाएगा हमारा आंसर। तो अगर हम देखें ऐड करके तो नाइन्टी, नाइन्टी, वन एट्टी और वन एट्टी ये हो जाता है हमारे पास टू थर्टी डिवाइडेड बाय फाइव। और अगर हम इसको सॉल्व करेंगे तो ये हमारा आ जाएगा फाइव फोर जा फाइव, तो एवरेज वेट का अगर मैं बात करूँ, अगर मैं बोलूँ तो मैं बोलूँगी कि इस क्लास में जितने भी मेरे पास बच्चे हैं उनका जो एवरेज वेट है लगभग किसके आसपास है, वो 46 के आसपास है सारे बच्चों का वेट। अब आप देख के बताओ कि पर्टिकुलरली हमें किसी बच्चे का वेट यहाँ पे 46 दिखाई दे रहा है? बिल्कुल नहीं, लेकिन हमने एक आसपास की बात कर दी कि भाई लगभग 46 के आसपास है। अब उसमें से 48 से 46 से ज़्यादा भी हो सकते हैं और 48 से कम भी हो सकते हैं, 46 भी हो सकते हैं। ठीक है, तो यही है हमारा क्या, यही है हमारा माध्य। अब अगर यहाँ से हम फॉर्मूला ड्राइव करने की बात करें, यानी कि अगर हम देखें कि अवर्गीकृत आंकड़ों का माध्यम किस तरीके से निकाल सकते हैं, अगर मैं इसका यहाँ से फॉर्मूला ड्राइव करूँ तो क्या फॉर्मूला बनेगा? इसका फॉर्मूला बन जाता है कि जितनी भी मेरे पास फ्रीक्वेंसीज हैं, जितने भी मेरे पास नंबर्स हैं, उन सबको मैंने कर दिया ऐड। और देखो मैथ्स की लैंग्वेज में एडिशन को दिखाने का एक हमारे पास स्पेशल सिंबल होता है जिसको हम बोलते हैं सिग्मा। ठीक है जी, और सिग्मा को हम रिप्रेजेंट करते हैं इस तरीके से। ठीक है, अब इन सबको मान लिया मैंने कि ये मेरे पास x1 था, ये मेरे पास x2 था, ये मेरे पास x3, ये x4 और ये x5। ठीक है जी, अब कितने नंबर है मेरे पास, मैंने लिख दिया यहाँ पे भाई xn है। ठीक है, अब n क्या डिनोट कर रहा है यहाँ पे, n denote कर रहा है मेरे नंबर्स को, यानी कि जो ये n है मैंने कहाँ से शुरू करा, मैंने शुरू करा है इसको 1 से, तो हम लिखेंगे कि जो n है ना, सॉरी यहाँ पे हम n लिखेंगे कि ये जो n है ये कहाँ से शुरू हो रहा है, ये 1 से शुरू हो रहा है और कहाँ तक जा रहा है, 5 तक जा रहा है। ठीक है जी, अब आपको ये वैल्यूज हर एक क्वेश्चन में अलग अलग मिल सकती हैं। ठीक, अब देखो ये तो हो गया हमारा समेशन, यानी कि जो हमने ऊपर की वैल्यूज का क्या लिया, एडिशन ले लिया। इसके बाद बात आती है कि अब डिवाइड करने की, तो डिवाइड हम कितने नंबरों से करेंगे, जितने हमारे पास टोटल नंबर ऑफ एन होंगे। तो इसको सिंपली हम डिनोट कर सकते हैं कैपिटल एन से, या फिर कभी-कभी आपको कई बुक्स में एन से भी इसका डिनोशन मिलेगा। तो वो डिपेंड करता है कि आप किस बुक से स्टडी कर रहे हैं, उस बात से कोई फ़र्क भी नहीं पड़ता। बस हमें ध्यान रखना है कि यहाँ पे क्या आता है हमारे पास, यहाँ पे आती है इन नंबरों की टोटल संख्या। तो जैसे कि इस क्वेश्चन में मेरे पास ये संख्या फाइव तक जा रही थी, तो नीचे भी क्या आ जाएगा मेरे पास, यहाँ पे फाइव आ जाएगा। तो इस तरीके से हमारा बन जाता है ये फॉर्मूला। ठीक है, किसका फॉर्मूला बन गया, ये फॉर्मूला बन गया हमारा माध्य निकालने का, यानी कि एवरेज निकालने का। अब लेकिन याद रखिएगा ये फॉर्मूला हम तभी यूज़ करेंगे जब हमें किसी इन नंबर्स की फ्रीक्वेंसी नहीं दी हुई है, यानी कि इनकी बारंबारता नहीं दी हुई है। अगर किसी क्वेश्चन में सिंपली हमें ऐसा डेटा दे दिया, ठीक है, अनग्रुप डेटा दे दिया गया और पूछ लिया गया कि आप माध्य निकालो, तो हम इस फॉर्मूले को यूज़ करेंगे। लेकिन अभी हम ये भी देखेंगे कि अगर किसी फॉर्म किसी क्वेश्चन में हमें बारंबारता दी हुई है तब हम अपने क्वेश्चन को किस तरीके से सॉल्व करेंगे, उसको भी अभी हम देखेंगे। ठीक है जी, तो अभी हम चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। एक और क्वेश्चन देखते हैं इस पे बेस्ड कि किस तरीके से कर सकते हैं। तो चलो एक क्वेश्चन करते हैं कि जिस तरीके से आपके एग्जाम में पूछे गए हैं अभी तक। मान लीजिए आपको पूछा गया है क्वेश्चन कि एक से पंद्रह तक अभाज्य संख्याओं का अभाज्य संख्याओं का माध्य ज्ञात कीजिए। इस तरीके से मान लीजिए आपको एक क्वेश्चन दिया हुआ है। अब देखो आपको यहाँ पे दो से तीन चीज़ें याद रखनी है। पहले तो आपको ये पता होना चाहिए कि अभाज्य संख्याओं की बात हो रही है और ये अभाज्य संख्याएं क्या होती हैं। तो देखो नाम से ही समझ में आ रहा है, अगर मैं इसको इस तरीके से ब्रेक कर दूं तो एक है भाज्य और एक है अभाज्य। ठीक है, मैंने इसमें आ लगा दिया है। भाज्य का मतलब क्या होता है कि जो किसी नंबर से डिवाइड हो जाएंगी, और अभाज्य का मतलब होता है कि कोई जो हमारी संख्या है वो किसी और नंबर से डिवाइड नहीं होगी अपने अलावा और वन के अलावा। ठीक है जी, एक बात हम और याद रखेंगे अभाज्य संख्याओं के बारे में कि जो हमारे पास संख्या होती है वन, ये कभी भी अभाज्य संख्याओं में नहीं आती। ठीक है, अब इसका भी एक रीज़न है, ऐसा क्यों? देखो मान लो कि एक अभाज्य संख्या यानी कि एक प्राइम नंबर की यहाँ पे बात हो रही है। मान लो कि मैंने एक नंबर ले लिया प्राइम नंबर फाइव। ठीक है जी, अब ये जो प्राइम नंबर है ना स्टूडेंट्स, ये अपनी टेबल से तो डिवाइड होगा ही होगा, साथ में वन से भी होगा, लेकिन क्या वन पे ये जो हमारा एलिजिबिलिटी है क्या ये इस पे फॉलो हो पा रही है? क्या वन के अलावा इसका कोई और फैक्टर बन पा रहा है? नहीं बन पा रहा। इसीलिए हम इसको अभाज्य संख्याओं की कैटेगरी में नहीं रखते हैं। बहुत बार आपसे ये क्वेश्चन पूछा जाता है कॉम्पिटिटिव एग्जाम में, स्पेशली जो आपका पेपर वन होता है वहाँ पे आपसे ये क्वेश्चन बहुत बार पूछा गया है। ठीक है जी, तो आप इसको ध्यान रखेंगे कि वन हमारा प्राइम नंबर नहीं होता, ना तो वो कंपोजिट नंबर होता ना ही वो प्राइम नंबर होता, यानी कि ना तो वो भाज्य होता और ना ही अभाज्य होता। अब आते हैं अपने क्वेश्चन पर। तो पहले तो हमने ये समझ लिया कि अभाज्य संख्या क्या होती है। अभाज्य संख्या वो संख्याएं होती हैं जो किसी और के टेबल में नहीं आती अपने अलावा और वन के अलावा। दूसरा, अब हमें क्या ज्ञात करना है, इनका माध्य ज्ञात करना है। तो पहले हम उन नंबर्स को फाइंड कर लेते हैं जो एक से पंद्रह के बीच में आएंगे और अभाज्य भी होंगे। तो अगर हम स्टार्टिंग से शुरू करें तो पहला अभाज्य नंबर हमें मिलेगा टू, फिर हमें मिलेगा थ्री, फिर हमें मिलेगा फाइव, then seven, then eleven और देन थर्टीन। तो ये नंबर है हमारे पास एक से लेके पंद्रह तक जो कैसे हैं, अभाज्य हैं। अब हमने क्या देखा था अभी फॉर्मूले का अगर हम यूज़ करें तो फॉर्मूला होता था हमारे पास sigma F sorry sigma X N, N is equal to one से लेके कितने जितने भी हमारे पास नंबर हैं वो अपॉन में एन, ये हमारे पास फॉर्मूला होता था स्टूडेंट्स। ठीक है जी, अब हम सिग्मा का मतलब कि हम इन सब का कर लेंगे समेशन, तो यानी कि two plus three plus five plus seven plus eleven plus thirteen upon में कितना ले लेंगे, कितनी संख्या है हमारे पास, छः संख्या हमें दिखाई दे रही है, तो हम यहाँ पे ले लेंगे अपॉन में सिक्स। तो जब हम इन सबको ऐड करेंगे स्टूडेंट्स, ये आ जाएगा हमारे पास फोर्टी वन डिवाइडेड बाय सिक्स। और जब हम इसको डिवाइड करके लिखेंगे, ठीक है, तो हमारा डेसिमल में आंसर आएगा। कई बार ऐसा होता है कि आप यहीं पे भी छोड़ के आ सकते हो, लेकिन मैं फिर भी आपको बोलूँगी कि आप इसको पॉइंट में छोड़ के आएंगे तो ज़्यादा अच्छा है। तो डिवाइड करेंगे इसको तो ये आएगा हमारे पास थर्टी सिक्स फाइव पॉइंट लगा देंगे, ये हो जाएगा हमारे पास फिफ्टी, यानी कि सिक्स एट जा, कुछ अप्रॉक्सीमेटली हमारे पास इतना नंबर ये 6.8 के आसपास आ जाएगा। ठीक है जी, तो ये हमारा क्या बन गया, ये हमारा बन गया माध्य, यानी कि एवरेज जिसको हम बोलते हैं या फिर मीन बोल सकते हैं। तो इसी तरह से आपसे क्वेश्चन पूछे जाएंगे, या तो आपका वो डेटा दे देगा या फिर आपको इस फॉर्म में क्वेश्चन दे देगा, आपको खुद से वहाँ पे डेटा अपना निकालना पड़ेगा। तो स्टूडेंट्स अभी हम लोगों ने देखा, हमने तब मीन निकाला जब हमें बारंबारता यानी कि जो फ्रीक्वेंसी थी वो नहीं दी हुई थी। लेकिन अगर अब हमें क्वेश्चन में अनग्रुप डेटा की यानी कि अवर्गीकृत आंकड़ों की फ्रीक्वेंसी दी हुई हो, बारंबारता दी हुई हो, तो किस तरीके से हम क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे, अब उसको देखते हैं। ठीक है जी, तो मान लीजिए एक क्वेश्चन हमें दिया हुआ है, आपको टेबल की फॉर्म में ये क्वेश्चन दिया जाएगा। यहाँ पे आपके पास पद होंगे और यहाँ पे होगी आपके पास बारंबारता। इस तरीके से मान लीजिए आप कुछ डेटा ले लेते हैं अपनी मर्जी से, इस तरीके से हमें कुछ डेटा दिया हुआ है, ये हमें दिया हुआ है डेटा। ठीक है, ये हमारे पास है पद और ये है इनकी बारंबारता। बारंबारता का मतलब क्या है, मैंने आपको पहले भी बताया, बारंबारता का मतलब होता है कि कोई चीज़ कितनी टाइम्स रिपीट हो रही है, ठीक है, यानी कि दोहराई जा रही है, उसको हम बोलते हैं बारंबारता, कि ये चीज़ इतनी बार आई, इसी को बोला हमने बारंबारता। अब इस केस में हम कैसे निकालेंगे, सबसे पहले इसको हम मानते हैं फ्रिक्वेंसी, इंग्लिश में हम इसको बोलते हैं फ्रीक्वेंसी, और पद को हम मान लेते हैं एक्स, जैसे कि हम लोगों ने पिछले अपने फॉर्मूले में भी देखा था। ठीक है जी, तो अब देखो हमें क्या करना पड़ेगा, यहाँ पे हमें एक टेबल ना खुद से बनानी पड़ेगी। वो कैसे बनेगी, वो बनेगी इन दोनों के मल्टीप्लिकेशन से, यानी कि अब हम यहाँ पे क्या निकालेंगे, यहाँ पे हम निकालेंगे एफ मल्टीप्लाई एक्स। सिंपली आपको कुछ नहीं करना, ये जो दोनों नंबर्स आपको दिए हुए हैं ना, आपको बस इनकी मल्टीप्लाई करके इस टेबल पे लिखते जाना है। ठीक है, और ये काम आपको अपने एग्जाम कॉपी पे भी कर कर आना है, ये टेबल आपको शो करनी है। तो मल्टीप्लाई करेंगे इस तरीके से, यहाँ पे लिखना है कि हमने ये जो नंबर्स बनाए हैं ये किस तरीके से बनाए हैं, प्लस कराए, माइनस कराए, डिवाइड कराए, मल्टीप्लाई कराए, ये हमें पता होना चाहिए। ठीक है, तो एग्जामिनर को यहाँ पे लिख के आना है कि हम क्या कर रहे हैं, इन दोनों की मल्टीप्लाई कर रहे हैं। तो चलो मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना आएगा, six four then twenty four, five eight जा फोर्टी, ट्वेंटी एंड then sixty. ठीक है जी, अब देखो इसके बाद हमें क्या करना है, एक एक स्टेप करके चलेंगे। ये तो हमारा फर्स्ट स्टेप कि हमने टेबल कंप्लीट कर ली। अब जैसे कि हम लोगों ने पिछली बार जो समेशन था वो लिया था अपने पदों का, ठीक है, इस बार जो हमें समेशन लेना होगा ना स्टूडेंट्स, वो लेना होगा हमें एफ एक्स का, यानी कि जो हमने अभी टेबल बनाई है ना उसका हमें इन सब नंबर्स का सम लेना पड़ेगा। और डिवाइड किससे करेंगे, डिवाइड हम करेंगे फ्रीक्वेंसी से। अब मैंने यहाँ पे समेशन का भी साइन लगाया है, ये आपको ध्यान देने वाली बात है। इस समेशन का मतलब क्या है, सम का मतलब क्या है, सिग्मा का, कि अब की बार हमें इन सब का एडिशन लेना है। ठीक है जी, और इन सब का एडिशन लेना है। ठीक है, अब हम करते हैं इनको ऐड, तो ये आपका हो जाएगा hundred, one twenty, one twenty, वन थर्टी और ये हो गया आपका वन फिफ्टी फोर। अगर मैं इसको ऐड कर देती हूँ, ठीक है, इसी तरीके से हम इसका समेशन निकालेंगे तो ये हो जाएगा फोर, फोर और एट, एट और five thirteen, thirteen and then two fifteen, ये हो गया आपके पास ट्वेंटी। ठीक है, अब ये आपके पास आ गए इन दोनों का समेशन। अब आपको सिंपली कुछ नहीं करना, एवरेज निकालेंगे यानी कि माध्य निकालने के लिए इन दोनों वैल्यूज़ को इस फॉर्मूले में हम कर देंगे पुट। ठीक, अब इस फॉर्मूले में जब हम पुट करेंगे तो यहाँ पे हमारे पास आ जाएगा one fifty four divided by twenty. Solve करेंगे इसको तो ये हमारे पास आ जाएगा सेवन पॉइंट सेवन और ये हमारा ये क्या आ गया, यही है हमारा इस क्वेश्चन का माध्य यानी कि इस क्वेश्चन का मीन। देखो फिर से अगर आप चेक करना चाहो तो कर सकते हो, जो सेवन पॉइंट सेवन है ना ये आपका इन्हीं नंबर्स के बीच में लाई करेगा। देखो कैसे, सबसे छोटा नंबर अगर मैं बात करूँ तो टू आ रहा है यहाँ पे और सबसे बड़ा नंबर की बात करूँ तो ट्वेल्व आ रहा है यहाँ पे। और जो सेवन पॉइंट सेवन है ना हमें क्लियरली दिखाई दे रहा है कि टू और ट्वेल्व के बीच में ही आता है। ठीक है, तो ये चेक करने का तरीका भी हो सकता है आपके कि जो माध्य है ना आपका आंसर तभी ठीक है कि जब वो इन नंबर्स के बीच में लाई कर रहा है, तो यानी कि हमने ठीक निकाला है। तो आज की क्लास में हम लोगों ने क्या देखा, आज की क्लास में हमने समझा कि जो केंद्रीय प्रवृत्ति में तीन हमारे पास मेन चीज़ें होती हैं, MEAN, MEDIAN, MODE यानी कि माध्य, माध्यिका और बहुलक, इन तीनों के बारे में समझा। हमने STATICS को समझा। फिर हमने देखा कि अगर हमारे पास अवर्गीकृत आंकड़े दिए हुए हैं और हमारे पास बारंबारता एक बार नहीं दी हुई थी और एक बार दी हुई थी, तो किस तरीके से हम दोनों केसेस में अपने क्वेश्चंस को सॉल्व कर सकते हैं, इन सब चीज़ों को समझा। तो आपको ये समझ में आई होंगी चीज़ें, नहीं समझ में एक बार रिपीट करिए, कोई डाउट है कमेंट सेक्शन में पूछिए। और अगर आपको सेशन अच्छा लगा है तो लाइक करना ना भूलें, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि आपको आने वाले सारे नोटिफिकेशंस टाइम टू टाइम मिलते रहें। और डिस्कशन के लिए आप हमारा Telegram Channel भी ज्वाइन कर सकते हैं जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। तो मिलेंगे हम लोग एक नई क्लास में नेक्स्ट सेक्शन में, जिसमें हम लोग करेंगे अपना प्रैक्टिस सेट इस चैप्टर से रिलेटेड। तो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक ऑल द वेरी बेस्ट, पढ़ते रहिए।